यूपी के बारा बंकी में भीशर सड़क हाथसा हुआ है एक बस को पीछे से तेज रफ़तार ट्रक दे टक्कर मार दी इस हाथसे में 18 लोगों की मौत हो गई है जबकि दरजनों लोग खायल है ये भीशर हाथसा राम सन्यही घाट के पास अयोध्या लखनाउ हाईवे पल हुआ है बस हर्याना के पलवल से बिहार जा रही थी बस में मजदूर सवार थे जो बिहार लोट रहे थे बस में लगभग 140 यात्री सवार थे जिसमें 18 लोगों की मौत हो गई है बस हर्याना के पलवट पे आ रही थी गाड़ी वहां पे हिसार और पद्वल में इसमें यात्री चड़े थे चाहिशने दो बसों के यात्री एक भी गाड़ी में महां बैठा दिया गया थे उसके बाद वो जा रहे थे ये बिहार जा रहे थे बिहां के कई जी लोग इसमें यात्री चे जो जा रहे थे और उसके बाद इसका कुझदूर पहले भी पहले ये बाद टायर पंचर हुआ था उसको रिपेर करके ये लोग आगे बढ़े तो यहां पे पुलिक के पास इनका एक्सल जो है गाड़ी का वो तूर लिया और तर दोडा लोग हैं सिरियस इंजर्ड है सभी को मेडिकल एड़् के लिए लिए बीप हास्पिटल पते जा गया है और बादी पुलिस किसातन मौके पे मौद है क्रेन मादा करके गाड़ी इसको अठाय जा रहा है और उसके बाद बादी करवाई की जारे ने को हैं ये मौके प आज रातरी में जनपत बाराबंद की रामसने घाट में भाईवे पर एक दुखा दिखटना हुई लोग बस के नीचे अभी भी डवे हुए हैं और इसकी ऑपरेशन हमारा जारी है उसके साथ साथ कई लोगों की डेट बाड़ी निकाला जा चुका है इस प्रकार खुल अभी तक की जानकारी के हिसाब से लगबग 18 लोगों की मृत्यूतों हो चुकी है इस दुखत घट अपना के बाद जिल्ला प्रशाशन और पुलिस शक्री होकर हम लोग सभी ब्यास कर रहे हैं कि इनको सही किश्चा की शुविथा मिल जाए और बाकी से शकारवाई भी की जा रहे है PM मोदी ने हाथसे में मारे गए लोगों के परिजनों को 2-2 लाख रुपे और घायलों को 50,000 रुपे मुआवजा देने का एलान किया है CM योगी ने मारे गए लोगों के परिजनों के प्रती अपनी संवेदना जाहिर की फिलहाल सभी घायलों को बारबंकी और लखनों के ट्रॉमा सेंटर में भड़ती करा गया है और मौके पर रेस्क्य उपरेशन जारी है न्यूस डेस्ट तर्णवाट प्राब्स